फालो फेंज, बहुत बहुत स्वागत है आपका इंग्लिस अर्वांटेज यूटूब चैनल पर फ्रेंज इस वीडियो क्लास में मैं डिसकस करूंगा पेराग्राफ फिलर्स के कुछ बहुत ही इंपोरेंट कोश्चिन्स और ये कुश्चिन्स आईवीपेस, पीओ, प्री और मेंस, आईवीपेस, क्लर्क और दूसरे सभी बैंकिंग और इंश्रेंस एक्जैम्स जैसे आर्बी आई इन सभी एक्जैम्स के लिए ये कुश्चिन्स हाइली इंपोरेंट रहेंगे तो चलिए देखते हैं इन कुश्चिन्स को देखे ये हैं रियल कुश्चिन्स और इस तरीके के कुश्चिन्स जनरली मेंस एक्जैम्स में पूछा जाते हैं लेकिन चुपी कंप्टीशन बढ़ता जा रहा है बैंकिंग एक्जैम्स में तो pre-exam में भी इस तरीके के questions आपसे पूछे जा सकते हैं देखे, इन questions को क्या कहते हैं? इन questions को आप बोल सकते हैं paragraph fillers या paragraph completion paragraph fillers कहना सही होगा क्योंकि normally ये बीच में दिया रहता है blank और यहाँ पर इस paragraph में ये जो blank दिया है यहाँ पर कौन सा sentence सही होगा? appropriate sentence यहाँ पर आपको fill करना है ठीक है? इसमें आपको word fill नहीं करना है इसमें आपको appropriate sentence fill करना है अब इसमें कुछ basic tricks में आपको बताऊंगो कि कैसे इन questions को किया जाता है? क्या इसमें logical reasoning को आपको apply करना होता है? कैसे keyword को हम पकड़ते हैं? अब देखिए, कभी भी जब आप पढ़ें इस तरह के sentences को तो ये चिंता बिलकुल नहीं करें कि सारे word meanings आपको आते हैं या नहीं आते हैं आपको एक general understanding होनी चाहिए यहाँ से हम पढ़ते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं a shocking degree of insensitivity वो sensitive नहीं है, insensitive है और players के जो interest है, उनका वो ख्याल नहीं रख रहे हैं कुछ गलत हुआ है ठीक है, यहाँ पर BCCI ने मना कर दिया है कि कोई tournament होने बाला है उसको उसके लिए India की जो team है, उसको select नहीं किया गया है उसका जो reason उनके दिया है, वो दिया है operational reasons अब यहाँ पर logically क्या sentence आ सकता है एक ऐसा sentence यहाँ पर आ सकता है जो previous sentence मेरी कोई भी noun दी है previous sentence मेरी या तो इस sentence मेरी या इस previous sentence मेरी कोई भी noun दी है उस noun को जड़ी कोई pronoun replace कर रहा है तो वो sentence definitely यहाँ पर आ सकता है क्योंकि यह logically सही है और एक ऐसा sentence भी यहाँ पर आ सकता है जो जो जिसका यह extension बने जैसे यहाँ पर आप देखिए Virat Kohli's man should compete in the tournament यहाँ पर एक suggestion दिया जा रहा है कि Virat Kohli के जो associates हैं जो players है उसकी team में जो खलाडी है उसको उनको tournament में participate करना चाहिए मतला कुछ गलत हुआ है उनके साथ अब हम यहाँ पर options देखते है इट से पूर स्पोर्ट मैंसिप देखे स्पोर्ट मैंशिप BCCI क्यों दिखाएगा तो यह कहना थोड़ा सा गलत होगा यहाँ पर हम देखते इमेडिएटली देर आफटर BCCI officials floated the story that India would not participate in the 8th edition of the Champions Trophy in England ठीक है यह यह भी काफी अच्छा है काफी close है यह seen in that context इजिए ट्रेबस्टी यह एक मजाक है ठीक है यहाँ पर हम और देखते है देखिए ध्यान से देखिए D sentence में जैसा मैंने बताया था कि यहाँ पर दिया है BCCI officials जो कि एक noun है और इसका replacement दे ही हो सकता है he or she नहीं हो सकता तो दे भी यहाँ पर दिया है और एक तो यह reference point मिल गया यहाँ पर इसके लाभा हम इस sentence को थोड़ा सा पढ़ लेते है तो उससे मैं पता पढ़ जाएगा कि Context के according यह सही है या नहीं They have let down the cricketers They have let down the cricketers मतलब cricketers को नहीं निराश किया है तो यह बिल्कुल सही appropriate fit है यहाँ पर They have let down the cricketers who are busy with the Indian Premier League but also have an eye on the Champions Trophy तो Champions Trophy की ही इसमें बात हो रही है As it starts their international session besides giving them an opportunity to defend their title ठीक है तो यहाँ पर actually इसमें D option जो है यह appropriate fit है क्यों है क्योंकि एक तो यहाँ पर दे आ रहा है जो कि BCCI officials जो कि एक noun है उसका एक suitable suitable replacement है इसके लाभा context इस sentence का जो context है वो बिल्कुल सही है इसमें यह बोला जा रहा है कि BCCI officials ने caters को let down किया है उनको निराश किया है उनको disappoint किया है जो Indian Premier League की तैयारी कर रहे हैं Champions Trophy के लिए अपने आपको तैयार कर रहे हैं उनको select नहीं किया गया है तो यहाँ पर D आपका इसमें appropriate fit आपका होगा ठीक है तो logic को किस तरीके से establish करना है logical reasoning को किस तरीके से apply करना है keyword को किस तरीके से पकड़ना है reference point को किस तरीके से देखना है यह सारा मैं आपको बताता हूँ English Revantage YouTube चैनल पर और यहाँ पर मैं आपको SSC के लिए banking के लिए insurance के लिए English section पढ़ाता हूँ इस वीडियो इस चैनल को आप ज़रूर देखे और सारे वीडियो क्लासे आप ज़रूर देखे अब देखे यहाँ से देखते है इसमें क्या बात हो रही है प्रीवेस सेंटेंस तोला सा देखना पड़ेगा cut to the 1990s when the media ecology changed drastically with the advent of the worldwide web the generation and the distribution of news and opinion was no longer a linear process but network और देखे फिर से मैं सेम लॉजिक से सेम लॉजिक को इस्टेबलिश करके बताऊंगा देखे यहाँ पर क्या सकता है यहाँ पर एक्चुली इस प्रीवेस सेंटेंस में कोई भी नाउन हो ठीक है और उसका pronoun form अगर दिया है किसी भी option में तो वो definitely यहाँ पर आ सकता है यदि pronoun नहीं दिया तो इसका कोई भी reference वहाँ पर होना चाहिए मतलब यहाँ पर जो आएगा वो इस प्रीवेस सेंटेंस को extend करेगा इसको और जदा elaborate करेगा कि यहाँ पर हम 1990 की बात कर रहे हैं जब एडवेंट का मतलब होता है आगमन होना जब वर्ड वाइड वैड वैब आया था जब इंटरनेट आया था और इंटरनेट की वज़े से न्यूस का डिस्ट्रिवूशन था वो linear process ना होके network process हो गया linear process का मतलब है कि A से B को गया B से C को गया C से D को गया देकि network में सारे लोग उस information को access कर सकते हैं ठीक है अब इसका extension कहां पर हो सकता है यह हम देखते हैं देखें यहां पर यहां पर worldwide web की बात की गई है worldwide web मतलब एक noun और इस noun को replace किया जा रहा है यहां पर इस word के द्वारा this this was a medium internet एक medium है तो यहां पर भी एक reference मिल रहा है that was democratic accessible to all देखें यह है reference point network का network का मतलब है कि it is accessible to all ठीक है and multiple conversions तो यह किसका replacement है यह network जो previous sentence में आया है उसका यह replacement है यहां पर most appropriate जो fill होगा वो होगा यहां पर भी I hope आपको अच्छा तरीके से यह logical reasoning जो मैं आपको पढ़ा रहा हो यह अच्छा तरीके से आपको समझ में आ रही होगी you don't have to read the complete sentence आपको पूरा sentence पूरा paragraph नहीं पढ़ना है आपको सारे word meanings आई यह ज़रूरी नहीं है कि पर logical reasoning को किस तरीके से अप्लाई करना है within seconds accuracy के साथ कैसे answer निकाला है यह मैं आपको actually इस video class में आपको पढ़ा रहा हूँ ठीक है अब देखिए यह एक question है ठीक है अब यहां पर देखिए while individuals companies adapt to the new political economy in the west it doesn't diminish new Delhi's responsibility to make a case for open immigration policies for India's skilled worker यहां पर actually यह बात हो रही है कि इंडिया के जो skilled worker है उनके लिए open immigration होना चाहिए ठीक है यहां पर इसका एक extension चाहिए यहां पर हम देखते हैं क्या sentence आ सकता है also investment in advanced technology itself such as by Infosys नहीं इसमें तो कंपनी की बात हो रही है not surprisingly there is now increasing speculation नहीं नहीं आइटी जाइन की बात हो रही है sadly देखिए इसमें actually यह sentence यहां पर appropriate fit होगा the economic rational behind the free movement of labor चुकि यहां पर हम free movement of labor की बात कर रहे हैं तो यहां पर आगे बले sentence में हम इसका logic बताएंगे कि हम free movement की बात क्यों कर रहे हैं ठीक है इंडिया की skilled worker है उनका उनको एक free movement बिलना चाहिए ताकि वह पूरे world में काम कर सके तो उससे size of global economy बढ़ेगा ठीक है यहां पर एक keyword है size और यहां पर चुकि हम पहले बता रहे हैं कि global economy बढ़ेगी यदि हम इंडिया के skilled worker को free open immigration और यहां पर हम उसका हम उसका logic बता रहे हैं कि ऐसा हम क्यों कह रहे हैं यहां पर हम उसको justify कर रहे हैं ठीक है और यहां पर आपका दी सेंटेंस यहां पर आपका एप्रोपियर्ट फिल होगा बाकी आप देखें तो वहां पर वह रेशनल नहीं दिया जा रहा है ठीक है बाकी में समय companies के बारे में बात हो रहे हैं कि I hope आपको यह exploration पूरा अच्छी तरीके से समझ में आ रहा है यदि कोई भी को with the effects of intense rainfall, many of those lucky to have been rescued, owe it to national disaster response force but such responses system naturally have limited efficiency, efficacy in pre-robinately rural states such as Bihar क्या बोल रहे हैं इसमें? इसमें यह बोल रहे हैं कि पांच जो states हैं उनमें बहुत ज़्यादा बारेश होई है और वो struggle कर रहे हैं वहां पर उससे वो ओवर नहीं पा रहे हैं देख एक word आया है rescue, rescue का मतलब है कि वहां पर intense rainfall हुआ है, क्योंकि जब ज़्यादा बारेश होती है तभी यह word यूज होता है rescue, किसी को बचाने की situation create होती है, जब intense rainfall होती है, तो intense rainfall, intense rainfall से यह word जो है rescue, यह जोड़ा हुआ है, यह connected है logically, ठीक है, तो जो लोगों को बचाया गय गया है, काफी सारे लोग डूब गए, परेशान हो गए, बेघर हो गए, लेकिन जो लोगों को बचाया गया है, वो इसका स्रे किश्कों देते हैं, वो का मतलब है स्रे देना, इसका स्रे वो देते हैं, National Disaster Response Force को, National Disaster Response Force, यह एक organization है, और आपकी जनकरी के लिए मैं बता दू यह लोग, National Disaster Response Force, but such responses system naturally have limited efficacy in predominantly rural areas such as Bihar, यह जो response team है, इनकी जो efficacy, जो effectiveness है, वो limited रहती है, particularly जो rural states है, such as Bihar, जहां पर गाउं जादा है, अब हम आगे देखते है, capacity building to handle catastrophic weather events is poor, तो यहां पर हम यह बता रहे हैं, कि यह जो response force है, इनकी efficacy limited क्यों होती है, तो यहां पर हम क्या बताएंगे, इस sentence में हम यह बताएंगे, यहां पर हम इसको extend करेंगे, यहां पर कोई ना कोई reason देंगे, कि इनकी efficacy जो है, वो limited क्यों है, ठीक है, in Bihar's case, the shifting pattern and breaches of the COSI, have added to the complexity of the problem, which requires a deeper understanding of the area, most at risk, यहां पर actually हमें यह बताना चाहिए, कि efficacy जो है, in response team की यह limited क्यों है, तो इसमें उतना appropriate नहीं है, and यहां पर भी नहीं पता रहा है, यहां पर देखिये, C में देखिये, what stands out in the annual cycle of flats is the generally tidy pace of preparation for rescue and relief, यहां पर हम यह बोल ले हैं, कि जो preparation करते हैं, हर साल बारिश होती है, annual cycle of flats की बात हो रही है, तो उसमें tidy pace of preparation होता है, preparation जो हम करते हैं, बहुत delayed रहता है, tidy pace of preparation for rescue and relief, ठीक है, तो एक reason यह बताया है, और आगे वाले जो reasons हैं, वो इसमें आगे बताएं, इसका मतलब यहां पर previous, यहां पर C जो sentence है, यहां पर fit हो रहा है, क्योंकि उसमें हम limited efficacy का एक reason बता रहा हैं, फिर आगे वाले reasons हम आगे के sentence में बता रहा हैं, ठीक है, तो इसलिए यहां पर आपका सी मोस्ट एप्रोप्रियेट फिट यहां पर आपका होगा है तो ऐसे इनको करना है आपको अब देखिए इस संटेंस को देखते हैं और इस संटेंस में क्या बात हो रही है पहले इसको पढ़ते हैं इसमें यह बोला जा रहा है कि देली जो है वो यूडियन टेरिटरी है और चीफ मिनिस्टर लेटेंट गवर्नर की पर्मीशन के बिना कोई भी डिसीजिजन नहीं ले सकते हैं तो वो इल्लीगल माना जाएगा इसका extension हो सकता है यहां पर और यह जो appointment word आ रहा है appointments इसका reference point यह दियाओ तो वो sentence यहां पर आएगा तो यहां पर हम देखते हैं the election commission has also reserved election commission कैसे आ गया यहां पर यह तो गलत हो जायेगा यहां पर एक पॉइंट की ही बात हो रही है यहां पर इस पॉइंट की बात हो रही है कि चीफ मिनिस्टर लेटनेंट गवर्नर की प्रमीशन के मना कुछ नहीं कर सकता क्योंकि एक union territory है और ये categorically मतलब काफी forcefully Delhi High Court ने बोल दिया है Delhi Government से इसका मतलब ये है कि यहां पर भी देखे council for the Delhi Government had to concede the point ये जो point है ये previously यहां पर बोला गया है यहां पर यहां पर ठीक है तो इसका reference definitely यहां पर एक point के form में आ रहा है यहां पर आ रहा है इसमें इसका मतलब यहां पर यही sentence appropriately fit होगा और यहां पर हम यह भी बोल ला है कि council for the Delhi Government had to concede the point in the court मतलब केज़ी वाल ने बिना पूछे कुछ appointments कर दी है left-end governor से लेकिन बाद में वो court में जब गए तो उनको ये बात माननी पड़ी कि हाँ ये सही है और हम गलत थे concede का मतलब होता है कि पहले आप किसी भी चीज को बोल देते हैं कि ये सही है बाद में आप इंकार कर देते हैं नहीं मैं गलत था तो that is the meaning of concede ठीक है तो B इसमें आपका सही answer होगा चलि आगे यहां पर हम देखते हैं इसका मतलब यह है कि यहां पर यह बोलना है कि आठ आठ सितंबर को जो लांच किया गया है वो third consecutive success है वो तीसरी success है तो पहली और दूसरी success के बारे में यहां पर actually आना चाहिए यहां पर जब extension में हम बोल लाएं कि यह third consecutive success है यह तीसरी लगातर success है तो यहां पर first and second success के बारे में कुछ ना कुछ mention होना चाहिए यहां पर तभी यह logically इसके साथ connect हो पाएगा अब हम आगे देखते हैं देखिए इसमें इसरो यह इसमें success की बात नहीं हो रही इसमें success की बात नहीं हो रही इसमें हो रही है इसमें the successful launch marks a departure from the long history of failures with the GSLB except for the first every launch of the polar satellite launch vehicle the working of ISRO has been a success देखिए except for first, first की भी इसमें बात हो रही है first की इसमें बात हो रही है कि first failure रहा था second successful रहा है और यह third consecutive success है तो इसका मतलब यही यहां पर appropriate fit हो सकता है तो इसमें आपका answer होगा C कि इतने बड़े sentence को मैंने करके बताया और logical reasoning को आपको apply करता है ठीक है चलिए आगे हम देखते हैं आगे देखते हैं इसमें क्या बात हो रही है each year a specific aspect of water is highlighted while observing international water world water day this year's theme was wastewater which is defined as any water that has been adversely affected in quality by anthropogenic anthropogenic influences and as a result of domestic industrial commercial and agricultural activities देखे यहां पर हम wastewater की बात कर रहे हैं कि हर साल विश्व पानी दिवस विश्व जल्द दिवस मनाया जाता है और water के किसी ना किसी aspect को वहां पर highlight किया जाता है तो wastewater क्या है wastewater ऐसा water है जो adversely affect हुआ है जिसकी quality adversely affect हुई है किस से anthropogenic influences मतलब human activities है as a result of domestic industrial commercial and agricultural activity देखे domestic industrial commercial and agricultural activities यह noun है तो यहां पर यह दिए कोई pronoun आता है इसको replace करते हुए तो वो आ सकता है यहां पर और यहां पर हम बोल लाए है most of our fresh water sources are under threat ठीक है तो यहां पर इससे भी related sentence देखते हैं इसमें कौन सा हो सकता है in recent decades population growth, accelerated urbanization and economic development have resulted in an increase in the quantity of waste water चुकि यह activities बढ़ रही है दिन पर दिन population growth बढ़ रही है accelerated urbanization बढ़ रहा है economic development बढ़ रहा है उसकी वज़े से waste water की quantity बढ़ती जा रही है and the overall pollution load being generated और overall जो है pollution load बढ़ रहा है इसी लिए इसको extend करते हुए sentence को यहां पर हम बोलना है कि most of our fresh water sources are under threat ठीक है इसको एक्स यहां पर proper extension है इस previous sentence का यह वाला जो sentence है यहां पर जो answer आपका होगा वो होगा यू की देखे यहां पर हम प्रीविएस प्रेसिडेंट थी एंस सेंड की बात कर रहे हैं और यहां पर हम यह बोल ले हैं कि नेशनल और इंटरनेशनल कमिट्री जो है वो नए नए जो प्रेसिडेंट आए हैं या लेडी प्रेसिडेंट है यह मिस सू की इसकी तरफ देख रही है कि यह मैनमार के गोल्स और प्लांस को सही तरीके से इंप्लीमेंट करेंगे तो यहा पर एक्षूली इसका रेफ्रेश देखना पडिएगा बिफोर्एजमेंट देखें यहाँ पर प्रीवर्ड सेंटेंस में ब्रॉड भी बोला है तो यह पर हम shotsri, Dekyear यहां पर चूकी Su-Key का रिफ्रेंस आया है तो Su-Key से रेटेटीड ही sentence आना चाहिए लेखें, in contrast नहीं, ये वाला आना चाहिए ये नहीं होगा in contrast Miss Su-Key visit to Thailand drew, नहीं, नहीं, ये नहीं आयेगा on all substantial matter the nation and the international community look to miss you key the de facto leader of the government who articulate myanmar goal and plans on the contrary mr suq talked about the economic policy of the government in detail right after taking off oath in contrast you hit in queue the new president yeah he had delivered the shortest possible speech in mars 2016 कि यहां पर यही होना चाहिए भी इसको देखते हैं पढ़के आगे यहां पर हम प्रिवेस प्रेसिडेंट की बात कर रहे हैं ठीक है तो यहां पर एक्चुली नए प्र्यच के बारे में बात होनी चाहिए यहां पर जब हम प्रीवेस प्रेसिडेंट के बारे में बात कर रहे हैं तो यहां पर नए प्रेसिडेंट की बात वीजन और यहां पर हम बोले हैं shortest possible speech तो यह भी एक logic है यह भी यहां से भी a contrast create हो रहा है लेकिन यह नाम सेम नहीं है यहां पर miss you की और यह साइथ कुछ ना कुछ यहां पर miss print है मेरे साब से logically यहां पर यही sentence fit है in contrast miss you visit to Thailand do much attention on all substantial matter the nation and the international community look to miss you the de facto leader of the government to articulate Myanmar goal and plans ठीक है तो इस sentence मेरे साब से भी होना चाहिए आप इस sentence को पढ़ना आराम से आप मुझे बताना कोई आपको इसमें प्रॉब्लम लगई हो तो चलिए अब हम आगे ही देखते हैं कि यहां पर हम देखते हैं कि डी मॉनिटाइज़स ने जीस्टी है और डेफिलिटली इससे टैक्स्पेयर की संख्या भी बड़ी है है अब यहां पर एक कीवर्ड देखिए अदरवाइस देर इस नो एक्स्प्रेशन फर लोवर जीडी पी यहां पर यह सेंटेस आसानी से मिल जाएगा देखिए यहां पर हम एक्शली यहां पर एक्शली एक कॉंट्रास्टिंटेंस भी आ सकता है क्योंकि यहां पर हम डिवर्मेंट्राइज़स नहीं यहां पर ग्रोथ नहीं यहां पर देखिए यहां पर लगाएं तो उसके बाद आप बोल सकते हैं देखें यहां पर गौर्मेट एक रीजन दे सकती है कि इसकी वज़े से लोवर जीडीपी ग्रोथ हुई है क्योंकि GST ने डिस्रप्ट किया है, small business को affect किया है, agriculture को affect किया है तो इससे GDP ग्रोथ कम हो सकती है, तो यह एक रीजन दिया जा सकता है लोवर जीडीपी ग्रोथ के लिए और उसी के बारे में आगे बोला जा रहा है कि अदर्वाइस, मतलब इसके अलावा अदर्वाइस, there is no explanation for lower GDP growth, यहां पर यह एक दम appropriate fit इसमें होगा ठीक है, अब देखिए, इस sentence को दिखते है, in popular imagination, the railway budget was seen as a grand spectacle with the railway minister using it as a platform for populism and political grandstanding, what is not appreciated is that the budget is not merely a statement of allotment of funds to various projects and programs, unlike other ministers, but comprises a fairly detailed performance review, physical and financial of the previous year and prospect for the current budget year इसमें यह बोला जा रहा है कि popular imagination में मतलब लोग यह मानते हैं कि railway budget was seen as a grand spectacle इसको एक ऐसा, एक publicity stunt बाना गया इसको, grand spectacle का यह मतलब है, with the railway minister using it as a platform for populism and political grandstanding एक, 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 एक political stunt इसको माना गया, एक publicity stunt इसको माना गया, what is not appreciated is that the budget is not merely a statement of allotment of funds, इसमें railway budget में क्या कर गिया गया, कि allotment of funds को बता दिया गया, कि इतना यहाँ पर गया, इतना इस project में कया, इतना इस project में कया, लेकिन एक्शली होना क्या चाहिए, एक detailed performance review होना चाहिए, physical and financial of the previous year and prospects for the current budget, यहनी यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि कि अलग से रेलवे बजट को किटिसाइज यहाँ पर किया जा रहा है, ठीक है, a separate post budget discussion in parliament on the railway as indicated by the finance minister is not substitute, अब देखिए, इसमें हम देखते हैं, देखिए, the fact is that railway is indeed unlike any other central ministry in size and scope, it is actually an operational ministry, यह भी काफी close है, यह भी काफी close है, परहपस nowhere in the world is a political functionary called upon to present a financial report card of the country's, देखिए, यहाँ पर सबसे बड़ा link दिया है, railway जो है वो इंडिया का सबसे बड़ा public undertaking है, largest public undertaking in the, एक तो यह link है यहाँ पर, यह railway के लिए ही बूला गया है इसमें, कि किसी भी country में, उस country का जो largest undertaking है, उसको अलग से present नहीं किया जाता है, और यहाँ पर एक keyword और दिया गया है, in the full glare of publicity, और वो ही बात यहाँ पर बोली गई है, यहाँ पर, यहाँ पर logically, see, इसमें सही sentence होना चाहिए, और जो भी students इस class को देख रहे हैं, आप लोग बताना कोई भी आपको doubt हो, किसी भी question में, आपको options अगर थोड़ा सा doubtful लग रहे हैं, यहाँ आपके इसाब से कोई और option होना चाहिए, तो please आप comment box में लिखके बताना, उसको मैं फिर से clarify परूँगा, ठीक है, तो इस तरीके से मैंने यह 10 sentence दिये हैं, paragraph फिलर्स के, I hope कि कुछ न कुछ logical reasoning के facts आपको सीखने को मिले होंगे, और definitely इससे आपको मदद मिलेगी, banking exams को निकालने में, तो यदि आप इस चैनल पर first time आये हैं, तो इस चैनल को आप जरूर जरूर सब्सक्राइब करें, इस video class को like आप जरूर करें, comment करके बताएं, कोई भी doubt, कोई भी query या कोई भी confusion है, तो, इस video class में इतना ही, अब मैं आपसे बिलूँगा, next video class में, thank you.